द्रोण पर्व के अंतर्गत अध्याय सड़सठ और अड़सठ के मध्य जब अर्जुन ने कृतवर्मा को जीवनदान देकर शत्रु सेना का नाश करने लगे, तब श्रुतायुध ने श्री कृष्ण को सत्तर और अर्जुन को तीन बाणों से विद्ध किया। अर्जुन ने श्रुतायुध के धनुष को काट कर उनके तरकश को भी नष्ट कर दिया और सात बाणों से उनके वक्ष स्थल में प्रहार किया। श्रुतायुध ने दूसरा धनुष लेकर अर्जुन की भुजा और वक्ष में प्रहार किया। अनंतर अर्जुन ने सहस्त्रों बाणों से श्रुतायुध को घायल कर उनके चारों घोड़ों और सारथी का वध कर दिया। तब श्रुतायुध गदा लेकर अर्जुन की ओर दौड़े। श्रुतायुध के पिता वरुण देव उनकी माता को यह अस्त्र देकर वरदान दिया था कि इस अस्त्र के प्रभाव से श्रुतायुध दूसरे मनुष्यों के लिए दुर्जय होगा, परंतु जो पुरुष युद्ध नहीं कर रहा हो उसके ऊपर इस गदा से प्रहार नहीं करना, वरना ये गदा वापस तुम्हें ही आकर लगेगी। परंतु श्रुतायुध ने उस गदा को लेकर श्री कृष्ण पर प्रहार किया। अनंतर वह गदा वापस लौटकर श्रुतायुध के ऊपर ही गिर पड़ी। उस गदा के प्रभाव से श्रुतायुध प्राण रहित होकर गिर पड़े। तब श्रुतायु और अच्युतायु अर्जुन के संग युद्ध करने आए। तब श्रुतायु ने एक तोमर अर्जुन की ओर चलाया। उस तोमर की चोट खाकर अर्जुन परम मूर्छित हो गए। यह अवसर पाकर अच्युतायु ने एक शूल से अर्जुन के ऊपर प्रहार किया। तब अर्जुन अत्यंत पीड़ित होकर रथ का डंडा पकड़ के बैठ गए। अनंतर अर्जुन ने पुनः सावधान होकर इंद्रास्त्र चलाया। अर्जुन ने अपने बाणों से उनके बाणों को नष्ट करके श्रुतायु और अच्युतायु के भुजा और सिर को काट कर पृथ्वी पर गिरा दिया। इसके अनंतर अर्जुन ने पचास रथियों का वध कर श्रुतायु और अच्युतायु के पुत्रों अयुतायु और दीर्घायु को अपने बाणों से प्राण रहित करके यमपुरी भेज दिया। तब अंग देश के गजसवार योद्धाओं ने हाथियों के समूह लेकर अर्जुन को घेर लिया तथा दुर्योधन की आज्ञा से पूर्व और दक्षिण देश के कलिंग राजाओं ने भी हाथियों के समूह से अर्जुन के ऊपर आक्रमण किया। तब अर्जुन ने अपने धनुष से छूटे हुए बाणों से उन सभी योद्धाओं के सिर और भुजाओं को काटकर गिरा दिया। अनंतर माया को जानने वाले महाघोर स्वरूप वाले यवन, पारक, शक और सुनिक तथा सहस्त्रों और लाखों मलेच्छों के दल, जिनकी गिनती नहीं हो सकती थी, वे सभी एक साथ अर्जुन के ऊपर बाणों की वर्षा करने लगे। तब अर्जुन ने अपने अस्त्रों की माया से मलेच्छों का संहार कर डाला। इसके अनंतर छह हजार श्रेष्ठ वीरों और कौरव सेना के मुख्य मुख्य योद्धाओं का वध कर उन्हें यमपुरी भेज दिया। फिर अर्जुन ने अम्बष्ठ के घोड़ों का वध कर उनका धनुष भी काट दिया। तब अम्बष्ठ गदा लेकर श्री कृष्ण पर प्रहार किया। श्री कृष्ण को गदा से आहत हुआ देख अर्जुन अत्यंत कुपित हो उठे। उन्होंने दो बाणों से गदा सहित उठी हुई अम्बष्ठ की दोनों भुजाओं और उनका सिर भी काट कर पृथ्वी पर गिरा दिया।